हेलो और मुट्सप गाइस तो कैसो आप सभी लोग आई होप सभी के सभी बढ़िया होंगे तो आज की वीडियो मैं बात करेंगे मेरे सबसे ज़्यादा फेवरेट प्लेयर के बारे में जो कि मुझे लगता है रैंग गेम के अंदर पूरे वर्ल्ड में इन से अचा कोई नही आपके वीडियो में बात करेंगे में 10 कि डिप त्रिक्स के बारे में स्ट्रेजिस के बारे में वो टैक्टिक्स कैसे लगाते है इतनी जल्दी तो गास बहुत ज्यादा डीटेल में एक्स्प्लेट करूँ आपको गैस भीना किसी टाइम बेस्ट के चलिए स्टार्ट करते ह तो गाइज आमेटन की तो ऐसी बहुत सी चीज़े हैं जो कि मुझे बहुत ज्यादा अची लगती है लेकिन जो पैस चीज मेरे को लगती है आमेटन की वह है गाइज इनके टैक्टिक्स और दूसा इनका डिसीजन मेकिंग तो गाइज डिसीजन ये इतना खतरनाक लेते हैं मतलब ऑइनमी सामने खड़ा है चार बंदे एक साहत रुष्ट कर रहे हैं फिर भी याईस एसा नहीं सोचनगे कि भई मैं को मारना है या क्या करना है यह ऐसा शोच ये ऑप्टिम मिम सोच रखते हैं कि मिया एक डिसीजन मेकिंग मतलब जब कन सामने आ लरो आपके सामने क्या क्या कर सकता है उसके बारे में सोचना और मतलब 4 बने एक साथ आ रहे हैं तो वो confused कैसे होंगे उसके बारे में सोचना तो यह चीज मेरे को इनकी बहुत जादर जवर्दस लगती है तो गाई एक चीज पर हम डीटेल में बात करेंगे तो guys first of all हम बात करते है tactics की तो guys इस पर जितने वीडियो बनाओ उतने कम है क्योंकि मैं कितने भी वीडियो बना सकता हूं इस पर आप चाहो तो मैं कितने भी वीडियो बना दूँगा क्योंकि guys short range के अंदर अपना decision change करना और मतलग किस situation पर आपको कब निकलना है कब shoot करना है वो होती है tactics और कितना fast आपको करना है ये भी tactics के अंदर आता है अब guys देखकी सकतो नीचे एक बंदा है नीचे से आवाज आ रही है अब जैसी वो आएगा सीधा खड़ा हुआ तबी कि ये headshot मार देंगे अब guys main चीज़ है headshot नहीं है कि मतलग इनोंने headshot मार दिया इनकी sensitivity ऐसी है वैसी है main चीज़ है कि कब आपको cover लेना है कब आपको shoot करना है और कब आपको cover लेना है अब guys देखो जैसे ये बार आ रहे है और अंदर जा रहे है क्यों कर ले है मैं आपको फिर से explain करता हम पूरा बैटा है और guys इनको पता नहीं था कि मतलग कहां पर बनता है अगर ये CD के उपर होता तो ये वहीं से मार देते headshot लेकिन जैसे इनको पता चला कि नीचे बनता वहां पर CD में नहीं बैटा और भी नीचे बैटा है तो ये उपर आगे अब guys देखो एक एक चीज को मैं बहु बहुत ही simple है guys कि जैसी enemy उपर आएगा उसको नहीं पता होगा बनता किदर है लेकिन जैसी थोड़ा बहुत भी दिखेगा उसको तब ही कि तब ही वह शूट करना लग जाएगा और guys जैसी वह शूट करेगा उसकी position एकदम fix हो जाएगी और इन उसको नहीं पता होगा कि कब अब यह enemy जो MA10 है वो कब बाहर निकल के मारेगा तो वो और भी ज़्यादा confused हो जाएगा तो जैसी वह शूट करेगा तब ही यह cover से बाहर निकल के headshot मार देंगे क्योंकि standing बंदे को headshot मारना बहुत ही ज़्यादा easy होता है थोड़ी में skills की बाद बता देता हूँ अगर short range में आपको बहुत ज्यादा sensitivity चाहिए होती है तो guys आपको moment वाला बटन है इसको दपा के रखना पड़ता है उसके बाद आपको shoot करना बढ़ता है तो guys आपकी sensitivity बहुत ही ज्यादा increase हो जाती है वो भी short range के अंदर आपके होने में खड़े कभी निकल कर मार सकते हैं तो इसके पहले cover के अंदर जाते हैं short test जो cover हता उसमें जाते हैं फिर उसके बाद फिर से उसके पास जाते है ताकि enemy बहुत जादा confusion अब इसके बाद सामने बन्दा है उसको पजा है नहीं कहां पर बन्दा है किस वक्त वो निकल क भी नहीं मतलब अगर आप शोट रेंज के अंदर इतने जल्दी उसके अंदर कवर में चले जाओगे तो यानिमी को पता ही नहीं चलेगा कि कब आप कवर से बाहर आ गए और कब आप कवर से अंदर जाके मार रहे हो तो गाइस इसी क्लिप को मैं फिर से दिखाऊंगा कि मैंने एक और चीज नोटिस की थी जो कि आपने नहीं कियोगी तो गाइस जैसी एक बंदे को इसनोंने नोक किया तो यह सीधा वापीज इसी कमरे में ही क्यों जा रहे हैं मतलब वो ऐसे ऑब्स्ट्रेकल ही काम करेगा क्यों अब गाइस देख सकते हो कि यह एकदम डॉर के अंदर था अगर एमेटन सीधा राइट वाले डॉर में जाते तो उनका मतलब नोक वाले बंदे के ओपर यह फस जाते और नीचे से वो एनेमी आके इनको मार देता तो गाइस इसका भी धान रखना पड़ता है कि सामने कोई ओब्स्ट्रेकल ना आ जाए मतलब मोमेंट स्पीड के अंदर कोई ओब्स्ट्रेकल आएगा तो गाइस बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है तो गाइस आई होब कि आपको एक एक चीज समाज आ गया होगी कि ये चोटी से चोटी चीज को भी इतना ज्यादा इंपोर्टेंस क्यों देते हैं और गाइस शोट रेंज के अंतर आपको टिप्स और ट्रिक्स चाहिए कि डिसीजन मेकिंग और टैक्टिक्स के उपर तो भी मेरे को बता सकते हो और गाइस मैं अल्रेडी एक वीडियो बना चुका हूँ जिसके अंतर मैं सोलो वर्से स्कौाड गेम खेल रहा था और गाइस बहुत ज्यादा मैंने वहाँ पर टैक्टिक्स भी लगाई और वहाँ पर काफी ज्यादे डिसीजन मेकिंग मैं आप उनको समझाया है जो कि गाइस शायद आपने नोटिस नहीं किया होगा लेकिन दीरी दीरी गाइस अगर जितना ज्यादा आप गेम खेलोगे जितना ज्यादा अब्जर्व करोगे उतना ही आपकी टैक्टिक्स भढ़ जाएगी आपका जो देखने का नजरिया है मतलब क्या चीज आपको नोटिस करने चाहिए क्या चीज नहीं करने चाहिए वह काफी ज्यादा इंप्रूव हो जाएगी तो गाइस नेक्स टीप बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट है जो कि यह गाइस यू कैनोट विन अगेंस्ट हाई नमबर्स तो गाइस एनमी की अगर आपके से ज्यादा नमबर्स है मतलब वह तीन या चार बंदे है और आप अकेले हो अगर वह आपको एक साथ शूट कर ही नहीं है मतलब इनके सामने अगर दो बंदें को शूट कर रहा है तो यह अपने पोजिशन को ऐसा बनाएंगे कि यह सिरफ एक ही बंदे को वीजिवल लोंगे तो गाइस एक चीज को मैं एक तम ध्यान से समझाने वाला हूं अब तो गाइस क्लिप को धान से देखना कि ज गईसे इन्होंने शूट किया ना बाहर निकलके अब तीन में से सिरफ एक ही बंदे को पता था कि यहाँ पर बंदा है तो जैसे इन्होंने शूट किया काफी हैड़शूर मारा अब गाइस देखो हूँ इन्होंने वहाँ पर भी रह सकते थे यह, मतलब जो पॉजिशन होत लेकिन यह क्या करेंगे जैसे शूट करेंगे तो थोड़ा पीछे आ जाएंगे ताकि वो पीछे वाले बंदे को विजिबल ना हो तो काइस जैसे इनको विजिबल नहीं हुआ तब इन्होंने ग्लूबल मार दिया क्योंकि वो सामने आके सीधा अगर शोटकन होगी तो वो सी शूट नहीं कर पाया लेकिन जैसी दोनों बंदे एक साथ रश करने लगे ना गोल या मानने लगे तब इन्होंने ऐसी पूजिशन मैंटेन की कि सिरफ एक ही बंदे को विजिबल हो तो पूरा दिवार के अंदर भीड़ गए थे देगा ना जैसी दिवार में भीड़े सिर अगर हमारा एम अच्छा नहीं होगा तो हमारा कभी-कभी मोमेंट बहुत जादा स्लो हो जाता है अब गाइस देखो यहां पर इनका स्लो हुआ तो जैसी इनको पता चला कि भाई यहां पर में खड़ा हूं तब इन्होंने ग्लूबल मार दिया और लैंड माय लगा दिया तो इनको इनको अग्त मर जाएगा। लेकी नहीं मरा अब गैस देखनां यहां पर इनकी जादा डाउन हो जाएगी। लेकिन इनकी अप। इनकी आप स्पीड देखो कि मतलग कहीं आपको बचा रहे थे, एनमी का कंट्रोल था इनके उपर, लेकिन इनका कंट्रोल नहीं था उन पर, तो जैसे इनको पता चला कि एनमी अनक्ट्रोल हुआ, तब इन उने एड़ शूट माई दिया, तो गाइस काफी लोग बड़ी बड़ी गलती ये करते हैं, कि बहुत ही ज्य मारने को सोचा, तो इससे क्या हुआ, कि एनमी उस वक्त गलूबल मारने लग गया, आप खुद ही देख सकते हो, जब आप स्लो मशन में फिर से देखोगे, तो जब मैं उसको मुक्का मारने जा रहा था, तो इतनी शोट रेंज के उनके गलूबल मारने का कोई भी फाइदा कर रहा है, तो जैसी पता चला, मेरे पास शोट रेंज कोई भी गन नहीं है, मैं सीधा ऊपर भागा, और यह मेरे पीछे-पीछे भाग रहा था, और मुझे पता था कि इतना क्विक डिसीजन नहीं लेता है, मारने का, पीछे मुड के कौन मारेगा एकदम से, सीडी के इपर्डेंट होती है, तो फ्रीफार के इंपर्डेंट होती है, यह मैं आपको अभी दिखाता हूँ, तो गाइस इस क्लिप में मैं फूल आवाज कर दिया, ताकि आप एक एक चीज को नोटिस कर जबो, गाइस एक एक साउंड को आप नोटिस करने हैं कि आपको क्या पता पता है, तो गाइस इसने भी एएरफोन स्पैन है, उसको समझ आ गया होगा कि मैं क्या बात कर रहा हूँ, यहाँ पर मैंने जैसी बंदा मारा, मैं पीछे की साइड आ जाता हूँ, यहाँ पर मैं एक बंदा ढूनता हूँ, तो मुझे कैसे पता चला बंदा यहाँ पर है, यहाँ पर मुझे बंदा मिल भी गया, और मुझे कैसे पता चला यहाँ पर एक बंब की साउंड आ जी, जैसे ही मैंने अनिमी को मारा था, तो गाइस इसको भी मैंने हैड्शुर मार दिया, यह बंदा टीमिंग कर रहा था, और मुझे टीमिंग बिल्कुल भी पसंन नहीं ह करते हैं मुष्ट मुष्ट मूश्ट इंपोस्टेंट की जो कि है Kingdom प्रसक्राइब कर लो त्वरियों प्रसक्राइब कर लो जब तक मेरे और टीप्स नहीं डेखोगे तब तक आप समझ पढ़ाएगा ने क्या है क्या कल़White सबसे तो सबसे मुठ़कर लो प्राइब प्राइब प्राइब